तो चलो इस क्वेश्चन को देखो, ये एक आसान क्वेश्चन है और आई होप कि इसको आप सब लोग कर सकते हो। टू ऑब्जेक्ट, दो प्रोजेक्टाइल हैं, two object are projected with same velocity at a different angle alpha and beta with horizontal. मतलब हमारे पास दो, दो प्रोजेक्टाइल हैं और वो अलग-अलग एंगल पे प्रोजेक्ट हुए हैं। एक को हमने कुछ एंगल पे प्रोजेक्ट किया और उस एंगल का नाम है अल्फ़ा। जैसे मान लो हमने एक को ऐसे प्रोजेक्ट किया तो वो कुछ ऐसे जाएगा, ऐसे जाएगा, और हमने दूसरे वाले को जो प्रोजेक्शन दिया, दूसरे प्रोजेक्टाइल को हमने प्रोजेक्ट किया, वो कुछ हमने दूसरे एंगल से प्रोजेक्ट किया और वो मान लेते हैं कुछ ऐसे जाएगा, बट इनका रेंज सेम है भाई, ये पैराबोलिक पाथ है तो इनका रेंज सेम है। तो ये वाली जो एंगल है, ये एंगल तुम देख रहे हो, ये वाला एंगल, ये एंगल अल्फ़ा है और ये एंगल पूरा हॉरिजॉन्टल के साथ बीटा है। तो यहाँ ये भी दिया हुआ अल्फ़ा प्लस बीटा का सम जो है वो 90 है यार, ठीक है। मतलब इसको ये एंगल अगर मैं थीटा वन मान लूँ अल्फ़ा है, तो ये एंगल जो थीटा वन अल्फ़ा मान लूँ पहला एंगल, और थीटा टू दूसरा एंगल मान लूँ, तो वो आ जाएगा नाइन्टी माइनस थीटा, जो थीटा टू है और उस, उसकी जो एंगल आ जाएगी उसको मैं बीटा मान लेता हूँ, तो ये जो बीटा की जो वैल्यू हो जाएगी वो आ जाएगी 90 माइनस अल्फ़ा। और वैसे भी तुम्हें पता होगा यार कि अगर रेंज सेम होता है, आ, वैसे भी अगर थोड़ा सा भी पढ़ाई किए हो तो ये बात हमें पता होगा, अगर रेंज सेम होता है तो theta one plus theta two की वैल्यू 90 होती है, मतलब अल्फ़ा प्लस बीटा की वैल्यू 90 होती है। और अगर अल्फ़ा प्लस बीटा की वैल्यू तो ratio of range R one ratio R two ratio कितना होता है, वन रेशियो वन, तभी तो रेंज सेम होता है जब कॉम्प्लीमेंट्री एंगल होते हैं, मतलब फोर्थ ऑप्शन सही है। या नहीं तो तुम एक लाइन का है ये प्रूफ इसको सॉल्व कर सकते हो। रेंज की वैल्यू पहले केस में क्या आ जाएगी, U square sine two theta one upon G, और यहाँ से देखोगे U square sine two theta one की वैल्यू मैं अल्फा ले लेता हूँ यहाँ से, और ये G. This is the equation number first. अब दूसरे केस में तुम देखोगे यहाँ तो रेंज, यहाँ से रेंज आर टू की जो वैल्यू आ जाएगी यू स्क्वायर साइन यहाँ से two theta two upon G आ जाएगा, तो यहाँ से यू स्क्वायर साइन टू और थीटा टू की वैल्यू जो है वो 90 माइनस अल्फा के इक्वल है, और डिवाइड कर दूं जी से तो 90 minus alpha U square sine 180 minus two alpha that is G. इसका मतलब ये हुआ कि U square sine two alpha upon G. तो ये इक्वेशन नंबर फर्स्ट एंड टू। फर्स्ट और सेकंड से हम देख रहे हैं कि रेंज आर वन बराबर है आर टू के, मतलब R one upon R two की जो वैल्यू है वन रेशियो वन, ये तो फाइनली जो है वो फोर्थ ऑप्शन सही है। तो you must remember this result, this is very basic result.